नमस्कार मित्रों, भाई दूज का त्योहार आधा कार्तिक बीतने पर कार्तिक की दूज को मनाया जाता है, जिसे भैया दूज कहते हैं। बहनें अपने भाइयों को जिमाएँ, अपने हाथ से टीका लगाएँ, नारियल दें और भाई भी अपनी बहनों को रुपए पैसे देते हैं। यदि भाई बहन अपने हाथ से जिमाती हैं बहनें अपने भाई को, तो भाइयों की उम्र बढ़ती है और जीवन के कष्ट दूर होते हैं। तो भाई दूज की पुरानी कहानी आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। भाई दूज पर ये कहानी तो अवश्य ही सुननी चाहिए। एक ब्राह्मण के दो बच्चे थे, एक लड़का और लड़की। लड़की बड़ी सुशील थी, वह अपने भाई को कभी नाराज या बुरा भला नहीं कहती थी। भाई अपनी बहन से मिलने उसके ससुराल गया, तब वह चरखा कात रही थी। बहन का सूत का तार टूट गया, भाई के आने का उसे पता ना चला। बार बार तार जोड़ती वे, लेकिन वह जुड़े ही नहीं। पीछे मुड़कर देखा तो भाई खड़ा था। वह भाई के गले मिली, भाई का आदर सत्कार किया। पड़ोसन से पूछने गई कि अपने भाई के लिए क्या बनाऊं। पड़ोसन बोली, तेल का चौका लगाकर घी में चावल पका, ना तो चौका सूखे ना चावल पके। दूसरी सहेली से पूछा तो उसने कहा, गोबर से चौका लीप और दूध और पानी में मिलाकर खीर बना, भाई को खिला। दूसरे दिन भाई के रास्ते के लिए चक्की में आटा पीसने लगी। आटे के साथ सांप भी पिस गया, उसे पता ना चला। उसने उस आटे के लड्डू बनाए, कपड़े में बांधकर भाई को दे दिए। जब भाई चला तो सांप पिसने का बहन को बाद में पता चला। वह अपने बच्चों को पालने में सोता और रोता छोड़कर भाई की राह चल दी। बहुत दूर जाने पर उसे अपना भाई एक पेड़ के नीचे सोता मिला और पास में पोटली रखी थी। तब तक भाई ने कुछ भी नहीं खाया था। बहन ने सारे लड्डू उठाकर फेंक दिए। रास्ते में उसे भारी भारी शिलाएं नीचे गिरती हुई दिखी। तब उसने एक राहगीर से पूछा, यह शिलाएं क्यों गिर रही हैं? तब वह बहन से बोला, जो बहन अपने भाई से नाराज नहीं होती, उस भाई की शादी के समय ये उसकी छाती पर रखी जाएंगी। थोड़ी दूर जाने पर उसे नाग नागिन मिले। नाग बोला, जिसकी छाती पर शिलाएं रखी जाएंगी मैं उसे डसूंगा। तब बहन ने उसे उपाय पूछा। तब नागिन ने बताया, भाई के सब काम बहन करे और भाई भावज को कोस कर गालियां दे, तभी भाई बच पाएगा। तब उस लड़की ने वहीं से अपने भाई को गालियां देनी शुरू कर दी। माँ बाप को बेटी का यह व्यवहार अच्छा नहीं लगा। विवाह की रात आई तो भाई को गालियां देती रही और स्वयं सारे लगन और शगुन करने लग गई और घोड़ी पर भी स्वयं ही बैठ गई।
जैसे ही घोड़ी पर बैठी बड़ी बड़ी शिलाएँ उड़ती हुई आई, लेकिन स्त्री को देखकर, क्योंकि पुरुष के स्थान पर स्त्री को देखकर वह वापस चली गई, ऐसा देखकर बारात के लोग आश्चर्यचकित हो गए। फेरों का समय आया। भाई को पीछे धकेल कर गंदी गंदी गालियाँ देकर खुद फेरे लेने लगी। सारे काम स्वयं करने लगी। यहाँ तक कि पहली रात भी भाभी के साथ स्वयं सोने चली गई। समय आने पर नागी, नाग भाई को काटने आया। तब उसने नाग को मारकर अपनी जेब में रख लिया और तीन दिन तक सोई रही। सारे मेहमान विदा हो गए। माँ को उसकी याद आई कि उसे भी तो विदा करना है। विदा के समय माँ ने बड़े गुस्से में उसे कहा कि हे नीच, तूने तो सारी शादी में अपनी भाई को गंदी गंदी गालियाँ दी। तब बहन को बहुत दुख हुआ। उसने अपनी जेब से मरा हुआ सांप निकाला और कहा, माँ, मैं तो अपने भाई भाभी की इस नाग से और इस सब मुसीबतों से रक्षा कर रही थी, तभी मैंने ऐसा रूप रचा था। तब सभी उसकी तारीफ़ करने लगे। भाई को और भाभी को उस बहन ने इतने कष्टों से बचाया, उसकी जान बचाई। तब भाई भाभी को से विदा लेकर वह अपने घर गई। भैया दूज के दिन चित्रगुप्त जी की भी पूजा की जाती है, दवात और पुस्तकों की भी पूजा की जाती है। भाई दूज पर यह कहानी ज़रूर सुने और अपनी भैया की रक्षा के लिए प्रार्थना करें। हे भाई दूज माता, जैसे उस भाई और बहन की रक्षा की, वैसी सबकी करना। इस कहानी को कहते, सुनते, हुंकारा भरते सभी के भाइयों की आयु लंबी करना। अगर मित्रों आपको यह जानकारी और कथा अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी करें। कमेंट बॉक्स में हैप्पी भैया दूज अवश्य लिखें।